जय Hind everyone, I welcome you all to Awakening Classes. JKSSB supervisor exam की हम प्रिपरेशन कर रहे थे, स्कीम्स वाली क्लासेस चल रही थी। लास्ट लेक्चर में हमने old age and disability scheme को कवर करा था। आपके सिलेबस में एक स्कीम मेंशन है palna scheme. आज की इस लेक्चर में हम palna scheme के हर एक एस्पेक्ट को कवर करेंगे और इसको अच्छे वे में देखेंगे कि एग्जाम में क्या क्या इसमें पूछा जा सकता है, उसकी रेलिवेंसी को टच करते हुए इस टॉपिक को फुल्ली प्रिपेयर करेंगे फॉर your exam. सो बिना टाइम वेस्ट के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। यूनिट सिक्स का पार्ट है, यूनिट फर्स्ट भी आपका पैरेलली चल रहा है। तो पहले हम एक खाली स्पेस देके palna scheme को थोड़ा देख लेते हैं, then हम ये जो पीडीएफ बनी हुई है उसको रिवाइज कर लेंगे। देखो, सबसे पहली बात जो palna scheme है, palna scheme जो है, सबसे पहले कोई भी स्कीम पढ़ो उसकी पता होनी चाहिए आपको मिनिस्ट्री कौन सी है, ठीक है। मिनिस्ट्री कौन सी है, इसकी मिनिस्ट्री है ministry of women and child development. कौन सी मिनिस्ट्री है? Ministry of women and child development, ठीक है। मैंने आपको बहुत बार बताया वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट की मिनिस्टर कौन है अभी? वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट की मिनिस्टर है स्मृति ईरानी जी, ठीक है। यहाँ तक कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। देखो, जो palna scheme है ना, वो मिशन शक्ति के अंदर चलती है। मिशन शक्ति के बारे में भी पढ़ेंगे, मिशन शक्ति क्या है। बेसिकली मिशन शक्ति एक ऐसा मिशन है जिसमें वुमेन इंपावरमेंट और वुमेन सिक्योरिटी के रिलेटेड जो है चीज़ें की जाती हैं। मिशन शक्ति के दो कंपोनेंट हैं, मिशन शक्ति के दो कंपोनेंट हैं। मिशन शक्ति के दो कंपोनेंट का क्या नाम है? एक का नाम है, ध्यान से ये चीज़ें देखो, फिर हम दूसरी बार रिवाइज करेंगे जब पीडीएफ पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में फिक्स हो जाएंगी। मिशन शक्ति के दो कंपोनेंट है, एक है संभाल या संबल और दूसरा है समर्थ, ठीक है। अब मिशन शक्ति के कौन से कंपोनेंट के अंदर ये आती है? तो जो समर्थ्य वाला कंपोनेंट है उसके अंदर आती है। मिशन शक्ति के दो कंपोनेंट क्यों है? एक तो वुमेन इंपावरमेंट के साथ डील करते हैं, मतलब वुमेन को इंपावर किया जाए, मतलब उनको जॉब फैसिलिटी ये वो प्रोवाइड किया जाए, ये वो आ गया समर्थ्य। और वुमेन की सिक्योरिटी आती है संबल में। ये दोनों मिशन शक्ति के अंदर आते हैं। जो palna scheme है वो समर्थ्य जो कंपोनेंट है ना मिशन शक्ति का, उसके अंदर आती है, क्योंकि palna scheme से हेल्प से हम वुमेन को इंपावर करें कि वुमेन काम में जाए, ठीक है। और वुमेन को काम जाने के लिए अगर हम अब सपोज करो, एक पालना का मतलब क्या है? पालना का मतलब होता है जैसे झूला होता है ना, पालना वही होता है, क्रेच फैसिलिटी प्रोवाइड करना एक वुमेन को। क्रेच फैसिलिटी इसलिए ताकि जो वुमेन है, अगर कोई वर्किंग वुमेन है, वो क्या करे, अपने बच्चे को क्रेच में छोड़ के जाए, वहां पर उस बच्चे की देखभाल हो और वो अपनी जॉब कर सके। यही बेसिकली palna scheme का मतलब है। अभी हम पालना वर्ड का मीनिंग भी सब देखेंगे। सबसे पहले हमने देखा कि palna scheme ministry of women and child development के अंदर आती है। मिशन शक्ति जो है, जो वुमेन एम्पावरमेंट और वुमेन सिक्योरिटी के साथ डील करता है, उसके दो कंपोनेंट है, एक है संबल और समर्थ है। और ये कौन से कंपोनेंट के अंदर आती है? समर्थ कंपोनेंट के अंदर आती है, ठीक है। यहां तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो बेसिकली क्या था, पहले एक स्कीम चलती थी नेशनल क्रेच स्कीम। क्या स्कीम चलती थी? National creche scheme. इस स्कीम को क्या किया गया, इस स्कीम को रिवाइज किया गया, इसको रीऑर्गेनाइज किया गया और कौन सी स्कीम बनी है, इसकी बनी है palna scheme. तो palna scheme का अगर प्रीडिसेसर की बात करें तो वो क्या है, नेशनल क्रेच स्कीम। ये चीज आपने याद रखनी है। अब आप सर बार बार क्रेच वर्ड का यूज करते हो, तो क्रेच वर्ड है क्या? देखो क्रेच वर्ड क्या होता है, क्रेच किसको बोलते हैं, अभी हम क्रेच की एक डेफिनेशन भी देखेंगे जो ministry of women and child development की ऑफिशियल वेबसाइट में, वो भी कवर करेंगे, उसके रिलेटेड एग्जाम में पूछा जा सकता है। लेकिन सिंपल वर्ड में देखें तो क्रेच जो है ना, एक लेटिन वर्ड से लिया गया है, ये साथ साथ लिख लो, एक लेटिन वर्ड से लिया गया है। लेटिन वर्ड क्या है, कृपया। क्या है लेटिन वर्ड? कृपया। इस कृपया का मीनिंग होता है क्रेडल। क्रेडल किसे बोलते हैं? पालने को बोलते हैं ना। Cradle or crib, cradle or crib, cradle या क्रिब। देखो क्रेच जो है एक लेटिन वर्ड से लिया गया है कृपया। कृपया का मतलब होता है क्रेडल या क्रिब, क्रेडल या क्रिब। देखो अब क्रेडल का मतलब क्या होता है? पालना। अब पालना क्या होता है? पालना एक ऐसी जगह है, ठीक है, पालना एक ऐसी जगह है मतलब जहां पर क्या किया जाता है, क्रेच केयर फैसिलिटी दी जाती है आंगनबाड़ी सेंटर में। फॉर एग्जांपल अगर कोई वर्किंग वुमेन है, चाहे वो ऑर्गेनाइज सेक्टर है या इनऑर्गेनाइज सेक्टर में है, ठीक है, उसने काम पे जाना है। फॉर एग्जाम्पल एक ऑर्गेनाइज सेक्टर में तो 10 से 5 या 9 से 5 उसने ड्यूटी में जाना है। अब अपने बच्चे को वो कहाँ पर छोड़े ताकि वो सेफ रहे और उसकी न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट भी पूरी हो, उसके लिए palna scheme है। तो वो कहाँ पर जाएगा? वो वुमेन जाएगी पालना सेंटर, आंगनवाड़ी सेंटर जो कन्वर्ट हो चुके हैं पालना में, उनके पास जाएगी और अपने बच्चे को 9 से 5 वहां पर छोड़ेगी। वहां पर वुमेन्स होंगी जो उन बच्चों की टेक केयर करेंगे, ठीक है। यही है palna scheme. तो इसमें कोई भी इतना मुश्किल नहीं है। palna scheme में क्या है, पालना का मतलब ही क्रेडल होता है। तो बेसिकली होता क्या है कि जो वर्किंग वुमेन, चाहे वो ऑर्गेनाइज में हो चाहे वो इनऑर्गेनाइज में हो, वो अपने काम में जाने से पहले अपने बच्चों को कहाँ पर छोड़ेंगी, उस क्रेच फैसिलिटीज़ में छोड़ेगी, जिसको आप पालना सेंटर्स कहते हैं या आंगनबाड़ी कम क्रेच फैसिलिटी कहते हैं, वहाँ पर जाके छोड़ेगी। और वहाँ पर जो वुमेन्स होंगी वो उनकी टेक केयर करेंगी, उनकी न्यूट्रिशन की रिक्वायरमेंट उनको पढ़ाएंगी, ये सारी फैसिलिटीज़ उनकी देखी जाएंगी। और ये इसकी वजह से क्या होगा कि जो वुमेन जो वुमेन काम पे नहीं जा सकती थी बच्चे की वजह से, वो अपना काम कर सके। इससे क्या होगा, एक तो वुमेन एम्पावरमेंट, वो भी काम कर पाएगी, प्लस जो क्रेच फैसिलिटी में वुमेन्स लगी हुई है उनको भी तो नौकरी मिल रही है, उनको भी तो सैलरी मिलेगी, तो दोनों काम यहाँ पर हो रहे हैं। इसका मतलब ये वुमेन एम्पावरमेंट के लिए एक बहुत अच्छा स्टेप है। एक तो जो वुमेन काम में कर, काम को करना चाहती है, जिसकी जॉब लगी हुई है ऑर्गेनाइज सेक्टर में मान लेते हैं, तो वो अपनी जॉब में जा पाएगी, बच्चे की वजह से वो घर पर नहीं रुकेगी, क्रेच में बच्चे को छोड़ के वहां चल जाएगी। प्लस जो वुमेन ऑलरेडी क्रेच में लगी हुई है तो उनको भी तो जॉब मिल रही है, तो दोनों तरफ से वुमेन एम्पावरमेंट के लिए एक बहुत अच्छा स्टेप है palna scheme, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। I hope पालना बेसिकली है क्या, कहाँ से स्टार्ट हुआ, इसका प्रीडिसेसर क्या था, नेशनल क्रेच स्कीम, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई हैं। अब हम पीडीएफ में मूव करते हैं। अब हम जो भी बचा हुआ कंपोनेंट है इसको कवर कर लेंगे। एक बार ओवरव्यू आपको बन चुका है कि palna scheme है क्या। देखो सबसे पहली बात, palna scheme कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आती है, मिनिस्ट्री कौन सी मिनिस्ट्री ने इसको इंट्रोड्यूस करा, ministry of women and child development, ये पॉइंट हम ऑलरेडी देख चुके हैं। इसको रीऑर्गेनाइज और रीनेम करा, एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्कीम थी जिसका नाम था नेशनल क्रेच स्कीम, इसको रीऑर्गेनाइज किया है palna scheme. कौन से सब स्कीम के अंदर, under Samarth sub scheme of mission Shakti, और कब हुआ, 2022 में। तो palna scheme 2022 में आई है, ये चीज़ याद रखना। पहले क्या होती थी ये नेशनल क्रेच स्कीम, इसको फिर palna scheme किया गया, और कौन से सब, सब स्कीम के अंदर डाला, मिशन शक्ति के मैंने आपको बोला था ना, एक है समर्थ, एक है सुरक्षा वाला कंपोनेंट। तो समर्थ के अंदर जो है इसको डाला गया, समर्थ के अंदर डाला गया इंपावरमेंट, समर्थ इंपावरमेंट के साथ डील करता है। तो 2022 में एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम होने का मतलब है सेंटर भी कुछ पैसा देगी, स्टेट गवर्नमेंट भी कुछ पैसा देगी, ठीक है। तो उन दोनों के पैसे से ये स्कीम चलती है। आपको मैं एक होम असाइनमेंट देता हूँ, आपने मुझे बताना है जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट में किस रेशो से काम चलता है। जम्मू कश्मीर में सेंटर कितना पैसा देगा और, और जो यूटी गवर्नमेंट है वो कितना पैसा देगी, ये आपने कमेंट सेक्शन में, क्योंकि अगर सेंट्रली स्पॉन्सर स्कीम है तो कितनी बार आपको बता चुका हूँ, सेंट्रल गवर्नमेंट भी कुछ पैसा देती है, स्टेट गवर्नमेंट भी कुछ पैसा देती है, और कई बार यूटीज में फ्री भी होता है, पूरा सेंट्रल गवर्नमेंट देखती है। बट आपने मुझे बताना कि इस स्कीम में जम्मू कश्मीर में क्या है, क्योंकि आप जम्मू कश्मीर में रहते हो तो आपको पता होना चाहिए। एक होती है सेंट्रल सेक्टर स्कीम जहां पर पूरा पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट देती है। ये चीज़ें बार बार इसलिए बोलता हूँ ताकि आपके दिमाग में फिक्स हो जाए, ठीक है। अब देखते हैं क्रेच होता क्या। ये जो क्रेच की डेफिनेशन है ये ministry of women and child development के ऑफिशियल वेबसाइट से उठाई गई है, तो इसको ध्यान से देखना। क्रेच एक केयर सेंटर होता है, एक केयर सेंटर होता है जहां पर केयर दी जाती है, that provides a safe and nurturing environment. एक तो सेफ, वो सेफ रहे बच्चे वहां पे, और दूसरा नर्चरिंग मतलब उनको न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड हो for children while their parents और गार्डियंस are at work. जिनके बच्चों के पेरेंट्स या गार्डियंस काम पे गए हैं उन बच्चों को जो है एक तो सेफ और नर्चरिंग इन्वायरमेंट प्रोवाइड किया जाता है क्रेच में। These facilities prioritize the children's health, ये किसको प्रायोरिटी देती है, चिल्ड्रन की हेल्थ को। सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन मील्स, एक तो उनको ऑलरेडी मील दे रही है उसके साथ सप्लीमेंट्री कुछ भी मिलेगा उनको, and maintain a secure and safe environment वहां पर मेंटेन किया जाता है। It provides age appropriate educational activities to boost holistic development of the children. देखो एज अप्रोप्रिएट एजुकेशनल एक्टिविटी मतलब सपोज करो यहाँ पर बेसिकली क्या होता है, जो क्रेच में छोड़े जाते बच्चे हैं उनकी एज जो होती है सिक्स मंथ से सिक्स ईयर के बीच में होती है। अब तीन साल से कम वाला बच्चा है उसको अलग तरह की एजुकेशन होगी और तीन साल से ऊपर वाले बच्चे को तो पढ़ाया जाएगा बिल्कुल। तो यही बोला जा रहा है कि इसमें एज अप्रोप्रिएट एजुकेशनल एक्टिविटीज करवाई जाती है ताकि उनकी होलिस्टिक वे में डेवलपमेंट हो चाइल्ड की। जैसे हम बोलते हैं ना इस लेक्चर में एमसीक्यू कम रिवीजन की हेल्प से होलिस्टिक वे में टॉपिक प्रिपेयर करेंगे फॉर your exam, उसी तरह क्रेच से हमारे देखो ministry of women and child development भी फॉलो कर रही है, तो वो भी होलिस्टिक डेवलपमेंट बच्चों की जो है उसको ध्यान में लेकर क्रेच को बनाया जाता है, ठीक है। तो क्रेच का यहाँ पर जो डेफिनेशन ऑफिशियल साइट में लिखी हुई है इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहनी चाहिए। Next is what are the objectives of creche. अब क्रेच के क्या ऑब्जेक्टिव है, सिंपल है, आपको क्रेच अगर समझ आ गया तो ऑब्जेक्टिव भी समझ आ जाएंगे। To provide care facilities for children of parents या गार्डियंस जो एंगेज हैं वर्क में, इसमें तो कुछ बताने वाला नहीं है। To offer a secure and safe environment to the children, safe और सिक्योर इन्वायरमेंट मिले children. To ensure women led development, देखो डेवलपमेंट हो women led, women led development में गवर्नमेंट बहुत फोकस करिए, तो भाई वुमेन लेड डेवलपमेंट ही होगी। अगर आप क्रेच दे दोगे, एक तो उसके पेरेंट जो मदर है वो भी काम पे जा पाएगी, और जो क्रेच में उसको छोड़ रहे हो वहां पर भी अगर वुमेन लगी हो तो उसको भी तो इंपावरमेंट हो रही है। तो दोनों केसेस में वुमेन लेड डेवलपमेंट पे एम्फेसिस है, ठीक है। To emerge as a new service sector which provide job opportunities to women. देखो एक नया सर्विस सेक्टर बन गया। आजकल क्रेच का बहुत ऐसे चल रहा है कि बहुत सारे जो वर्किंग वुमेन्स हैं, वर्किंग पेरेंट्स हैं, वो क्रेच में बच्चे छोड़ के जाते हैं। तो भाई जो क्रेच में वुमेन्स है वो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, उनको सैलरी मिलती है, उनको जॉब मिल रही है, तो this is also a service sector. Next, to encourage women to pursue their career and seek further employment opportunity. अब कुछ वुमेन जो है वो काम करना चाहती हैं, बट स्टीरियोटाइप की वजह से और फैमिली के प्रेशर की वजह से कि वुमन बच्चे को संभालेगी, वो नहीं काम पे जा पाती। बट अग-, अगर क्रेच फैसिलिटी है तो वो अपनी जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनका बेनिफिट उठा सकती है और अपने कैरियर, कैरियर को परस्यू कर सकते हैं। तो इसमें भी जो क्रेच फैसिलिटी है वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। अब एक डेटा है वो देख लेते हैं, 31/5/2023 का ये डेटा है तब तक का, ठीक है। 31/5/2023 के डेटा के अकॉर्डिंग कितने क्रेच जो है ऑपरेशनल अक्रॉस कंट्री, पूरे इंडिया में कितने क्रेचेस अभी तक ऑपरेशनल है, 2688, ठीक है, 2688। हमने तो बहुत बड़ा टारगेट रखा है, वो भी हम देखेंगे। तो अभी कितने ऑपरेशनल हैं क्रेचेस 2688 और कितने बेनिफिशियल, इसका कितने लोगों को बेनिफिट हो रहा है, 57,128 को बेनिफिट हो रहा है। तो ये दो चीज़ें आपने याद रखनी है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद डेटा नहीं आया कोई ऐसा जितना लेटेस्ट, ये मुझे दिखा था कितने क्रेचेस ऑपरेशनल है अक्रॉस द कंट्री 2688 और कितने बेनिफिशियल हैं 57,128 क्रेचेस के बेनिफिशियर्स हैं, तो ये आपने याद रखना, ठीक है। अब देखो फोकस क्या है स्कीम का। फोकस स्कीम कहने का मतलब देखो पहले सिर्फ होती थी नेशनल क्रेच स्कीम। जब नेशनल क्रेच स्कीम होती थी ना तो सिर्फ स्टैंड अलोन क्रेचेस होते थे, क्या बोलते थे उसको, स्टैंड अलोन क्रेचेस। अब जो है अब आंगनवाड़ी कम क्रेचेस, अब क्या हो रहा है जो आपके आंगनवाड़ी सेंटर्स हैं उन्हीं को क्रेच फैसिलिटी में कन्वर्ट किया गया जब से palna scheme आई है। तो टू कंबाइन आंगनवाड़ी कम क्रेचेस में है कि to combine anganwadi services to creche facility, anganwadi services को ही क्रेच फैसिलिटी। देखो आंगनवाड़ी सेंटर्स में भी तो यही होता है, पेरेंट्स अपने बच्चों को छोड़ के जाते हैं, तो वही है कि आंगनवाड़ी जो सर्विसेज हैं उन्हीं को क्रेच फैसिलिटीज में क्या कर दिया गया है, कन्वर्ट किया गया है। तो एक तरह के वो ऑर्गेनाइज सेक्टर में जा सकते हैं काम कर। This approach aims to address the need of the both mother and children in one convenient location. तो एक ही जगह पे आंगनवाड़ी सेंटर हर जगह पे, तो सपोज करो अगर वुमन की कहीं पर जॉब है तो अपने बच्चे को इमीडिएट आंगनवाड़ी सेंटर में छोड़ सकती है। तो आंगनवाड़ी सेंटर तो ऑलमोस्ट हर जगह पे रूरल एरिया में आपको पता है, तो आंगनवाड़ी सेंटर इवन अर्बन में भी आंगनवाड़ी सेंटर का ये बेनिफिट। तो कंबाइन करना आंगनवाड़ी सर्विसेज को क्रेचेस फैसिलिटीज में। पहले सिर्फ देखो सुनो होता क्या था कि जब नेशनल क्रेच फैसिलिटी वाला कंसेप्ट था ना तो आंगनवाड़ी सेंटर को क्रेचेस में कन्वर्ट नहीं किया गया था, वो स्टैंड अलोन क्रेचेस थे और वो बहुत कम थे। बट जब से आंगनवाड़ी कम क्रेचेस कर दिए गए, आंगनवाड़ी सेंटर तो बहुत ज़्यादा है, आंगनवाड़ी सेंटर बहुत ज़्यादा होने की वजह से कोई भी वुमन है जिसने अपने बच्चे को छोड़ना है कहीं क्रेच में तो वो आंगनवाड़ी सेंटर में छोड़ देगी। तो उसे क्या बेनिफिट होगा कि जहां पर वुमेन काम कर रही है उसके आसपास कोई भी आंगनवाड़ी सेंटर तो वहां पर छोड़ा जा सकता है, क्योंकि नेशनल क्रेच फैसिलिटी के अकॉर्डिंग जो पहले जो क्रेचेस थे वो कम होते थे, ठीक है। I hope ये पॉइंट आपको समझ आ गया आंगनवाड़ी कम क्रेचेस का। और स्टैंड अलोन क्रेचेस जो सिर्फ क्रेच के लिए बनाए गए, आंगनवाड़ी सेंटर का और भी काम है पर स्टैंड अलोन क्रेचेस सिर्फ क्रेच फैसिलिटी होती है। The creches which were running under erstwhile national creche scheme जो पहले चलते थे have included as stand alone creches. देखो जो पहले चलते थे नेशनल क्रेच स्कीम के अंडर उसको बोला गया स्टैंड अलोन क्रेचेस, और जो लेटेस्ट अब जब palna scheme बनी तो जो आंगनवाड़ी सेंटर है उन्हीं को कन्वर्ट कर दिया गया क्रेच फैसिलिटी, तो वो बन गए आंगनवाड़ी कम क्रेचेस, ठीक है। इसका बेनिफिट ये हुआ कि आंगनवाड़ी सेंटर्स तो ऑलरेडी वर्किंग थे, बहुत सारे थे, तो वहां पर क्रेच का बेनिफिट जो है बहुत सारी वुमेन्स को मिल रहा है, ठीक है।
सर हमें यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट is target group जो है, टारगेट ग्रुप जो है, देखो टारगेट ग्रुप क्या है, children of six month to six year of working women in rural and urban area who are employed for a minimum period of fifteen day in a month और six month in a year. Sir ये क्या इंग्लिश लिखी हुई है, देखो कुछ नहीं है। टारगेट ग्रुप क्या है, मतलब कौन से बच्चों को हम लेंगे, कौन से चिल्ड्रन को बेसिक, अब ये थोड़ी है कि पंद्रह साल का बच्चा उसको क्रेच में थोड़ी छोड़ना है। तो देखो वो चिल्ड्रन जिनकी एज सिक्स मंथ से सिक्स ईयर है, ठीक है, वर्किंग वुमेन का, वर्किंग वुमेन का होना चाहिए, चाहे ऑर्गेनाइज्ड हो इनऑर्गेनाइज उसमें कंसर्न नहीं है। छः महीने से छः साल की उम्र का बच्चा एक वर्किंग वुमेन का, चाहे वो रूरल एरिया में हो चाहे वो अर्बन एरिया में हो, ठीक है, और वो वुमेन जो है वो एम्प्लॉयड होनी चाहिए for a minimum period of fifteen days in a month, एक महीने में पंद्रह दिन की उसकी एम्प्लॉयमेंट होनी चाहिए या सिक्स मंथ्स इन अ ईयर, तो वो क्रेच फैसिलिटी में बच्चे को छोड़ सकती है। तो क्या कंडीशन है, एक तो बच्चा, बच्चे की एज छः महीने से छः साल के बीच में होनी चाहिए और वो वर्किंग वुमेन का बच्चा होना चाहिए, काम करने वाली वुमेन का, चाहे वो रूरल एरिया में हो चाहे वो अर्बन एरिया में हो, बट काम कितना होना चाहिए, इवन मतलब मिनिमम पंद्रह दिन तो महीने में वो काम पे जाए वुमेन, प्लस और ये कंडीशन सेटिस्फाई हो या छः महीने में साल में काम में जाए, ठीक है, दोनों सेम कंडीशन है, पंद्रह दिन महीने में मतलब हाफ और साल का हाफ करें तो छः महीने अगर वो काम पे जा रही है वुमेन, तो अपने बच्चे को अगर उसकी एज छः महीने से छः साल के बीच में है तो वो क्रेच में छोड़ सकती है। तो यही टारगेट ग्रुप है जो हमारे palna scheme का है, ठीक है। I hope this is clear to you. अब एम क्या है इसका, to provide quality child care facility provide करना quality and enable active participation of women, women की एक्टिव पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कफोर्स में। और ये एम है कि सत्रह हजार क्रेच हो in anganwadi centre across the country. तो कंट्री में जितने भी आंगनबाड़ी सेंटर हैं उनमें सत्रह हजार क्रेच फैसिलिटी होनी चाहिए, ये भी इसका एम है, ये याद रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। To improve nutrition and health status of children का nutrition health status plus as well as education status को इंप्रूव करना भी क्रेच फैसिलिटी का काम है, तो ये पॉइंट भी आप याद रख सकते हो, ठीक है। अब ये सक्सेस है, ये एक पुराना डेटा है जो वुमेन वर्कफोर्स को रिप्रेजेंट करता है, इससे पता चलता है। देखो जैसे जैसे with in increase participation rate of women in workforce reaching, देखो पहले ये बहुत कम था, 23 के अराउंड था मेरे ख्याल से दो हज़ार चौदह पंद्रह में, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, बट अब ये डेटा जो है वुमेन जो है वर्क, ऑल्दो ये अभी भी कम है, फिफ्टी परसेंट से ऊपर होना चाहिए वुमेन का, बट अभी भी कितना है कि थर्टी सेवन परसेंट जो है पहुंच चुका है वुमेन पार्टिसिपेशन इन दो हज़ार बाईस। कि वुमेन जो पार्टिसिपेट करी है वर्क, अभी देखो ये रिसेंटली स्कीम स्टार्ट हुई है तो दो तीन सालों में ही नया डेटा आएगा अच्छा कि इसकी वजह से वुमेन का वर्क फोर्स में कितना पार्टिसिपेशन बढ़ा है, क्योंकि क्रेच होने की वजह से वुमेन जो है अब काम पे जा सकती है, तो उसकी एम्पावरमेंट जो है वो बढ़ेगी, उसकी क्रेच फैसिलिटी में जाना बढ़ेगा। तो इंक्रीज पार्टिसिपेशन जैसे हुई, रेट ऑफ वुमेन जो है वर्क फोर्स में बढ़ा है और थर्टी सेवन परसेंट पहुंचा था ट्वेंटी ट्वेंटी टू में जब ये स्कीम आई थी, ठीक है। I hope this is clear to you. Next is integrated services package. देखो क्या क्या आपको सर्विसेज मिलती हैं क्रेच में, ये चीज़ें यहाँ पर बताइए palna scheme के अंदर। एक तो day care facilities including sleeping facilities भी मिलती हैं बच्चे को, ठीक है, डे केयर फैसिलिटी और साथ साथ स्लीपिंग वाली फैसिलिटीज भी मिलती हैं। Early stimulation for children below three years and pre school education for children three to six year. देखो तीन साल से कम वाले बच्चे को तो आप एजुकेशन तो इतना प्रोवाइड नहीं कर सकते हो, बट उसकी थोड़ी स्टिमुलेशन होगी, ठीक है, उसको चिल्ड्रन को एक एज अ केयर मिलेगी या थोड़ा बहुत आइडेंटिफिकेशन खेलने के लिए this that, but pre school education मिल सकती है चिल्ड्रन को तीन साल से छः साल के बीच में जो है, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि एज कितनी है, छः महीने से छः साल के बीच, तो छः महीने से तीन साल के बीच में उसको थोड़ी केयर प्लेस, उसको थोड़ा बहुत खेलने वाला, और छः जो तीन साल के बाद छः साल के बीच में उसको प्री स्कूल एजुकेशन जो प्रोवाइड की जाएगी। सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन, लोकली सोर्स जो न्यूट्रिशन है वहीं से लेके उसको प्रोवाइड किया जाएगी। आंगनबाड़ी सेंटर के साथ एक और कंसेप्ट भी था जो आगे पीछे फॉर्म्स लगाए जा रहे हैं, तो उससे भी आप याद रख सकते हो। ग्रोथ को मॉनिटर करना किस तरह से उसकी ग्रोथ हो रही है, और हेल्थ चेकअप और इम्यूनाइजेशन। देखो क्रेचेस में बहुत ज़्यादा हेल्थ चेकअप्स चलते हैं, ठीक है, हेल्थ चेकअप के लिए आते हैं, इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम्स होते हैं, उसमें भी डिफिकल्टी नहीं आती है। अगर सपोज करो कोई एक इम्यूनाइजेशन की टीम है, उसको गाँव में दूर दूर जाके लोगों के घरों में बच्चों का पता करना, उससे बेटर है कि वो क्रेचेस में जाके भी पता कर सकते हैं। तो क्रेचेस में हेल्थ इम्यूनाइजेशन का प्रोग्राम भी जो है वो इफेक्टिवली होता है। नेक्स्ट is mission शक्ति के बारे में थोड़ा सा डाल दिया आपको समझाने के लिए, बट ऑल्दो ये है नहीं है डायरेक्टली। तो mission Shakti ministry of women and child development के अंदर आती है। इसका मेन एम देख लो, strengthening intervention for women safety का काम करना, वुमेन की सिक्योरिटी का काम करना और वुमेन की इंपावरमेंट। सेफ्टी, सिक्योरिटी और इंपावरमेंट, मतलब इसके दो कंपनी, एक तो वुमेन की सेफ्टी सिक्योरिटी और दूसरा वुमेन की इंपावरमेंट। तो इसके दो सब स्कीम्स आ जाएंगे, एक संबल या जिसको संभाल स्कीम कहते हैं, ये फोकस करती है सेफ्टी और सिक्योरिटी ऑफ the women में, ठीक है। और दूसरी है समर्थ स्कीम। समर्थ स्कीम की किसके साथ करती है, इंपावरमेंट ऑफ वुमेन, ताकि वुमेन को काम दिया जाए। इसी समर्थ स्कीम कंपोनेंट के अंदर ही palna scheme है आपकी, जो हम अभी पढ़ रहे थे, ठीक है। I hope this is clear to you. Palna scheme के रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे वो मैंने यहाँ पर कवर करें। और अगर आपको लगता है कुछ और चीज़ें हैं palna scheme के रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में लिख दिया करो, आपकी वजह से दूसरे भी पढ़ेंगे और एक दूसरे को सभी हेल्प मिलेगी। देखो एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि जो एजुकेशन है ना, ये एक ऐसी चीज़ नहीं है जो आप खुद तक कन्फाइंड रख के रखोगे, किसी को नहीं बताओगे तो आप बहुत दूर पहुंचोगे। This is not possible, ठीक है। आप इसको जितना शेयर करोगे तो दूसरों को भी बेनिफिट होगा और आपको एक इनर सेटिस्फेक्शन मिलेगी at the end of the day. और goal is to achieve happiness. अगर आप जॉब भी लेना चाहते हो तो आप जॉब सिक्योरिटी इसलिए लेना चाहते हो क्योंकि आपको सैलरी मिलेगी तो आप खुश रहोगे। तो मेनली हमारा गोल खुश रहना ही है, तो इसीलिए आप शेयर कर सकते हो टू अदर्स, इवन हमारे कंटेंट को भी शेयर कर सकते हो, हमारे चैनल को भी शेयर कर सकते हो टू अदर्स अगर आपको लगता है ये इफेक्टिव है, ठीक है। और देखो यहाँ पर अगर आप में से कुछ बच्चे होंगे जो फाइनेंस एसआई का भी एग्जाम दे रहे होंगे, तो ये मॉक टेस्ट शेड्यूल है। आज पहला टेस्ट जो है वो लाइव हो चुका है साइट पे ट्वेंटियथ को, अब ट्वेंटी थर्ड को होना है, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी नाइन और थ्री मार्च को टेस्ट है। देखो हमारी वेबसाइट है awakening classes डॉट इन, वहाँ पर जाके आप इनरोल कर सकते हो अगर आपने इस टेस्ट को इनरोल नहीं करा। अनलिमिटेड अटैम्प्ट है, अगर आप लेट भी इनरोल करो कोई इसका नुकसान नहीं है, आप कितनी बार चाहो टेस्ट किसी भी टाइम दे सकते हो यहाँ पर, ठीक है। इसमें हम O M R based test भी प्रोवाइड करें और जब आपका भी एग्जाम आएगा तब भी हम जो है आपको टेस्ट प्रोवाइड करेंगे। इसलिए मैं आपको एडवाइस करूंगा तो कहीं और इनरोल करने की जरूरत नहीं है, बेस्ट टेस्ट आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है, जिस तरह से आपको कंटेंट और पढ़ाया जाता है। I hope this is clear to you and this is it for today. आज लेक्चर थोड़ा ही था palna scheme के बारे में। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम अब हमारा जो यूनिट फर्स्ट है उसमें मैरिज का कंपोनेंट पढ़ेंगे, ठीक है। हमने लास्ट सोशल इंस्टीट्यूशंस के बारे में पढ़ लिया था, अब हम मैरिज के बारे में पढ़ेंगे, वो एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है और उसको पढ़ने में बहुत मजा आएगा, आपको पता चलेगा कितनी तरह की मैरिजेज होती हैं, ठीक है। इवन ये पढ़ाते हुए मुझे खुद बहुत इंटरेस्ट क्रिएट हो रहा है इन सब में। तो मैरिज में हम देखेंगे, फैमिली के बारे में पढ़ेंगे, तो वो सोशल इंस्टीट्यूशन के आगे वाला टॉपिक हम यूनिट फर्स्ट का कल से स्टार्ट करें। This is it for today. और कमेंट सेक्शन में आप बता, देखो आपके साथ साथ कुछ कवर भी करते हैं, कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताना कि आप जिस रीजन में रहते हो, देखो आप जम्मू कश्मीर में रहते हो, आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट में रहते हो उस डिस्ट्रिक्ट की कोई पॉपुलर चीज़ के बारे में आप बताओगे। क्यों बताओगे? क्योंकि आपके जम्मू कश्मीर वाला पोर्शन है उसमें डिस्ट्रिक्ट रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पूछा जाता है। तो आपने अपनी जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ की कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ जो है उसके बाद, चाहे वो किसी को जीआई टैग मिला हो या अदर सेंस में कोई इंपॉर्टेंट है, कोई मतलब रूलर इंपॉर्टेंट है, तो कुछ भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। This is it for today, thank you so much for watching.